हेलो, नमस्कार, welcome to EDUCATIOUS. EDUCATIOUS platform पर आपका स्वागत है। UPSC जो कि संघ लोक सेवा आयोग है, UPSC ने 29 post junior time scale central labour service group A gazetted post, जिसको हम Assistant Labour Commissioner, Assistant Welfare Commissioner, Assistant Labour Welfare Commissioner या फिर Assistant Director under the Ministry of Labour and Employment Government of India, ये recruitment एडवर्टाइजमेंट निकाली थी ट्वेल्थ ऑफ नवंबर 2022 को through this vacancy number and advertisement number 21 by 2022। ये एडवर्टाइजमेंट निकाली गई थी। इसके बाद एक रिटन एग्जाम लिया गया था UPSC के द्वारा, आ, जो कि लेबर एनफोर्समेंट ऑफिसर और Assistant Labour Commissioner, जो कि recruitment नंबर ट्वेंटी, 21 बाय 2022, दोनों का एक कंबाइंड एग्जाम हुआ था। उसके बाद जो कंबाइंड एग्जाम के बाद रिटन टेस्ट के अंदर selected candidates थे उनकी दो अलग-अलग लिस्ट आई थी। अभी फर्स्ट इंस्टेंस में UPSC ने Assistant Labour Commissioner जो कि एडवर्टाइजमेंट या फिर बोल दीजिए वेलफेयर कमिश्नर के इंटरव्यूज कंडक्ट किए गए थे और उसका रिजल्ट कल ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च 2022 को अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर जारी किया। आधिकारिक वेबसाइट upsc.gov.in पर जाके हम, आ, जो नोटिफिकेशन है व्हाट्स न्यू वहां से देख सकते हैं। इस, आ, वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, लिंक है, वहां भी हमने, आ, रिजल्ट का जो लिंक है वो दे दिया गया है। तो इसके बाद कमीशन 29 जो पोस्ट है उसके, आ, recommended candidates की लिस्ट जारी की है। एक कैंडिडेट जिसका रोल नंबर 3206604 है, he has been recommended 3 months training, उसको एक 3 महीने की ट्रेनिंग के लिए, आ, भी रिकमेंड किया गया है। इसके बाद this is the list. First rank पे अपनी जगह बना पाए हैं, उनका नाम है Prateek Saraswat, second is Anushka, Vikas Bishnoi third rank के साथ हैं और हमारे EDUCATIOUS platform के associated एक कैंडिडेट थे जो कि Ravinder Duhan, वो फोर्थ नंबर पे हैं। और ऐसे ही काफी कैंडिडेट जैसे प्र-, Dakshita Garhwal है, वो भी हमारे, आ, प्लेटफॉर्म के साथ associated थे। तो काफी स्टूडेंट जो EDUCATIOUS platform के साथ थे उन्होंने अपनी जगह इस final लिस्ट के अंदर बनाई है and they are now being selected as Assistant Labour Commissioner. अभी इनके बाद इनका मेडिकल टेस्ट रहेगा और उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट विंग्स के अंदर इनकी पोस्टिंग की जाएगी। जैसे अगर सीएलसी डिपार्टमेंट के अंदर होती है तो Assistant Labour Commissioner, अगर welfare division DGLW Director General Labour Welfare के अंदर होती है तो Assistant Welfare Commissioner की पोस्ट दी जाएगी। अगर कई बार मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो होती है वहां पे भी जैसे मुम-, आ, जैसे नेवल डॉकयार्ड है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज है, वहां पे Assistant Labour Welfare Commissioner, आ, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आता है वो recruitment दी जाएगी। और कुछ लोगों को as an Assistant Director under the Ministry of Labour and Employment जो दिल्ली के अंदर पोस्टेड रहेंगे असिस्टेंट डायरेक्टर दी जाएगी।
इनकी ऑल इंडिया लाइबिलिटी है, पोस्टिंग कहीं भी पूरे भारत में हो सकती है। और उसके बाद थ्री इयर्स एट वन स्टेशन, तीन साल का टेन्योर है, हर तीन साल के बाद इनका ट्रांसफर रहता है। तीन साल सेंसिटिव पोस्टिंग, तीन साल नॉन सेंसिटिव, फिर तीन साल सेंसिटिव, फिर तीन साल नॉन सेंसिटिव। ये अभी एक ट्रांसफर पॉलिसी जारी की थी मिनिस्ट्री ने, उसके आधार पर तीन तीन साल की पोस्टिंग्स रहती है। Assistant Labour Commissioner या फिर फिर वेलफेयर डिवीजन में चलाएंगे या फिर एज एन Assistant Director जाएंगे, फिर लेबर Assistant Labour Commissioner हो जाएंगे और उसके बाद Assistant Labour Commissioner से प्रमोशन होके as an Regional Labour Commissioner RLC जो बोलते हैं, आरएलसी जो बोलते हैं, रीजनल लेबर कमिश्नर सेंट्रल की पोस्ट है। उसके बाद प्रमोशन होने पे Deputy Chief Labour Commissioner who is usually regional जो जोन बनाए जाते हैं, रीजन्स बनाए जाते हैं, उनके हेड होते हैं, तो deputy chief deputy chief labour commissioner हम जिनको डिप्टी सीएलसी बोलते हैं, and then additional CLC, and finally they can also reach up to the level of CLC, Chief Labour Commissioner. CLC के लेवल तक पहुंच जाते हैं इंडक्शन ग्रेड में ट्रेनिंग के बाद। काफी लेबर एनफोर्समेंट ऑफिसर भी सीएलसी बने हैं, Assistant Labour Commissioner भी सीएलसी बने हैं। CLC is Chief Labour Commissioner who heads the CIRM machinery all over India. All over India में एक सीएलसी होता है who reports to the secretary to the Ministry of Labour and Employment. तो ये रिजल्ट जारी हुआ है। इसके बाद हम एक वीडियो लेके आएंगे जिसमें हमारे selected candidates ने कैसे प्रिपरेशन की थी, क्या बुक्स फॉलो की थी, क्या स्ट्रेटजीज फॉलो की थी और EDUCATIOUS उनकी इस प्रिपरेशन की जर्नी में कैसे हेल्पफुल साबित हुआ, ये सब हम आपके लिए एक सेपरेट वीडियो लेके आएंगे। तब तक बने रहिए EDUCATIOUS के साथ। जय हिंद, जय भारत।